हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. So guys, आज मैं Share करने वाली हूँ शैम्पू करने की सही तरीका। गाइस, मुझे बहुत सारे फ्रेंड्स ने Comment की कि मैम शैम्पू करने के बाद बहुत ज़्यादा HairFall होता है, तो मैम एक ऐसे रेमेडी बताओ कि जिससे कि होगा हमारा hair strong, healthy, plus HairFall भी ना हो, प्लस हेयर ग्रोथ में भी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल हो। सो गाइस, मेरी उन सब फ्रेंड के लिए आज मैं लेके आई हूँ एक ऐसा शैम्पू करने की तरीका जिसे कि आपको इन सारे प्रॉब्लम से छुटकारा मिलेगा, प्लस आपका जो हेयर है वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर, लॉन्ग, स्ट्रॉन्ग एंड हेल्दी होगा एंड आपका जो HairFall का प्रॉब्लम था वो हमेशा के लिए आपको टाटा बाय बाय कर देगा। सो, चलिए गाइस, अब हम फटाफट से देख लेते हैं इस रेमेडी को, इस शैम्पू को कैसे बनाना है उसके बारे में। लेकिन गाइस, मूव ऑन करने से पहले अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं की होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दो। सो गाइस, इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगी अपना फेवरेट शैम्पू। आप जो भी शैम्पू यूज़ कर रहे हो उसका ही इस्तेमाल कीजिएगा। एंड उसके बाद आप हम इसमें ऐड करेंगे 2 teaspoon of lemon juice. Plus guys, आप हमें चाहिए एक स्पेशल वाटर जिसको मैं फेनुग्रीक सीड एंड राइस को ऐड करके रात भर भिगो कर रखा था। सो, आप हम उस वाटर को इस बोल में ऐड कर देंगे। एंड साथ ही गाइस, इन सारे इंग्रेडिएंट बालों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। सो आप हम इन सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। गाइस, शैम्पू को डायरेक्टली कभी भी स्कैल्प पर अप्लाई ना करें, ऐसे करने से आपकी हेयर डैमेज हो सकते हैं, ईचिंग हो सकते हैं, ना जाने और भी बहुत सारे बहुत कुछ हो सकते हैं। सो गाइस, अब जब भी शैम्पू करें तो सबसे पहले आप उसमें थोड़ा सा वाटर ऐड करके उसको अच्छे तरीके से मिक्स करके ही अपनी स्कैल्प पर यूज़ कीजिएगा। एंड जो लेमन जूस है वो ऑप्शनेबल है, अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो। लेमन जूस आपकी हेयर से जो भी डेंड्रफ वगैरह है उसको रिमूव कर देगा, प्लस ये आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है क्योंकि उसमें है विटामिन सी। सो गाइस, मेरे आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप जब भी शैम्पू करें ठीक इस तरीके से ही कीजिए। गाइस, अगर आप इस तरीके से शैम्पू करोगे तो आप कुछ ही दिन बाद देख पाओगे आपके बालों का सारे प्रॉब्लम ठीक हो गई है, जो भी डैंड्रफ, HairFall जो भी था। प्लस मैं यकीन के साथ कह सकती हूँ कि आपके बालों का जो लेंथ है वो भी बढ़ जाएगा, साथ ही आपके बाल पहले से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, हेल्दी, मजबूत हो जाएगा। सो गाइस, इसी के साथ आज की वीडियो बस इतना ही था। वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को like, share, comment. Plus guys, अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना की हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.